नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I really hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और welcome back to the channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी टॉप फाइव टिप्स के बारे में जो आपको तुरंत गर्भधारण करा सकती हैं। हर महिला के लिए Pregnancy एक बहुत ही अच्छा सफ़र होता है और कई सारी महिलाएं ऐसी भी हैं जो निरंतर रूप से प्रयास कर रही हैं फिर भी कंसीव नहीं कर पा रही हैं। देखिए फ्रेंड्स, कंसीव करने के लिए दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, एक फीमेल का एग और दूसरा आपके पार्टनर का स्पर्म। ये दोनों अगर सही समय पे मिल जाते हैं तो गर्भधारण हो जाता है। कई बार ऐसा होता है कि महिलाओं की ये दोनों चीज़ें टाइम पे नहीं मैच होने की वजह से कंसीवमेंट नहीं हो पाती है। सो फ्रेंड्स, अगर आप नेचुरल तरीके से कंसीव करना चाहते हैं तो इन पांच बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। सबसे पहले बात कि जब महिला की पीरियड डे वन से स्टार्ट होती है, इसके करीब चौदह दिनों पहले से एक एक फॉलिकल मैच्योर होने लगता है। ये होता है ओवरी के अंदर। जो अंडाशय है, यहाँ पे महिला के शरीर के अंदर पीरियड आने के चौदह दिन पहले से एक अंडा परिपक्व होना स्टार्ट हो जाता है। इसके पीछे कुछ हार्मोन्स होते हैं जो वर्क करते हैं। जब ये एग मैच्योर हो जाता है तो फिलोपियन ट्यूब्स का काम होता है कि इसको पिक करना और ट्यूब्स में लेकर के आना। इस अंडे की जो लाइफ होती है वो करीब बारह से चौबीस घंटे या छत्तीस घंटों तक होती है। डिपेंड करता है अलग-अलग महिलाओं में अलग-अलग इसकी जो सर्वाइविंग कैपेसिटी होती है। और इसी के अलावा फ्रेंड्स, जो स्पर्म्स होते हैं वो करीब चार से पाँच दिनों तक जीवित रहते हैं और ये दोनों का मिलान जो होता है इस ट्यूब्स के अंदर ही होता है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको ovulation को समझना होगा। Ovulation एक बेस्ट टाइम होता है महिला के कंसीव करने का और ovulation को समझने से पहले आपको फर्टाइल पीरियड की जानकारी होनी चाहिए। सो दोस्तों, फर्टाइल पीरियड क्या होता है? जब आपके पीरियड स्टार्ट होती है और जो अंडा मैच्योर होता है चौदह दिन पहले से, वो अंडा फिलोपियन ट्यूब्स तक पहुंचने के लिए करीब पीरियड से बारहवें दिन आगे, यानी पीरियड जिस दिन आया उसके आगे के जो बारहवें दिन होते हैं उस टाइम पे आना स्टार्ट होता है। सो फ्रेंड्स, ऐसे कंडीशन में अगर आप रिलेशन में रहते हैं या आपके फर्टाइल डे के आसपास रिलेशन में रहते हैं तो आपका प्रेग्नेंट होना बेहद इजी हो जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाएं को ये समझ नहीं आता कि फर्टाइल पीरियड और ovulation क्या होता है। देखिए फ्रेंड, फर्टाइल पीरियड वो होता है जब आपके प्रेग्नेंट होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती है और आपका ovulation वो होता है जब आप एग्जैक्ट कंसीव कर सकती हैं। फर्टाइल पीरियड जिन महिलाओं के तीस दिनों के पीरियड साइकिल होती है, क्योंकि जिन महिलाओं का पीरियड बिल्कुल सही रूप से आता है अट्ठाईस या तीस दिन पे आता है, तो उनके जो है बारहवें, तेरहवें, चौदहवें, पंद्रहवें और सोलह, ये पाँच दिन आपको Pregnancy के लिए ट्राई करना चाहिए।
देखिए दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या ये जो पीरियड साइकिल है इसको भी थोड़ा आपको समझना होगा, क्योंकि पीरियड साइकिल से ही आप अपने फर्टाइल डे या ovulation को समझ पाएंगे। इसके लिए फ्रेंड्स, आपकी जो आज पीरियड आई है इस डेट को कहीं पे नोट कर लीजिए और जो नेक्स्ट पीरियड आपकी आएगी उस डेट को भी नोट कर लीजिए। इन दोनों के बीच में कितना अंतर है, 28 दिन का या 30 दिन का। बहुत सारी महिलाओं को क्या होते हैं, 2 दिन या 3 दिन पहले पीरियड आते हैं, या फिर बहुत सारी महिलाओं को 2-3 दिन ऊपर हो जाते हैं तो भी पीरियड आते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आपकी पीरियड साइकिल भी चेंज होती रहती है, इसलिए आपके लिए ये तरीका सबसे ज़्यादा कारगर साबित हो सकता है। जब आप अपने पीरियड डेट को नोट कर लेंगी और उसके बीच में कितना फासला है वो समझ लेंगे, 30 या 28 दिन का, तो आप अपने ovulation को बहुत जल्दी ट्रैक कर पाएंगे। सो दोस्तों, ये हो गया स्टेप नंबर 1, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कंसीव करने का, ये बेहद इंपॉर्टेंट है। इसी के बाद आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। यदि आपके पीरियड साइकिल अनियमित है तो ऐसे परिस्थिति में क्या करेंगे? देखिए दोस्तों, जब आपकी पीरियड साइकिल इनरेगुलर होती है तो आपको जिस दिन पीरियड है उसके 12वें दिन से एक एक दिन छोड़ करके 20वें दिनों तक रहना चाहिए रिलेशन में। ऐसा करने से आपके गर्भधारण के बहुत अधिक चांसेस होते हैं। और जो स्पर्म्स की लाइफ होती है 4 टू 5 डे होती है, तो जब ये फर्टाइल पीरियड में ट्यूब्स में आ जाते हैं तो वेट करते हैं, जब भी आपका एग निकलेगा ओवरी से तब ये दोनों मिल जाएंगे और फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया जो है वो सफलतापूर्वक हो जाएगी। इसी के अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को कंसीव होने में दिक्कत आती है या थोड़ी देरी हो जाती है, तो इसके पीछे कुछ कारण होते हैं। सबसे पहला आपका वजन, इसको आपको नियंत्रण में रखना होगा। और एक आइडियल वेट मेंटेन करना बेहद ज़रूरी होता है pregnancy conceive करने के लिए जल्द से जल्द। अगर आपका वेट आउट ऑफ कंट्रोल है तो आपको पीसीओडी, पीसीओएस इन सब की चीज़ों की प्रॉब्लम हो सकती है। इसी के साथ साथ हार्मोनल बैलेंस कंट्रोल करना होगा, स्ट्रेस नहीं लेना होगा और किसी भी बुरी लत से, यानी अगर आप शराब या फिर आप स्मोकिंग ये सारी चीज़ें करते हैं तो ये आपको लाइफ से अपनी हटानी पड़ेगी। फ्रेंड्स, इसके अलावा बेहद इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि अगर आपने बच्चे को कंसीव कर ना करने देने के लिए कुछ पिल्स लिया है या फिर आपने किसी तरीके की कॉन्ट्रासेप्टिक लगवाई है, तो इन सब चीज़ों को, कॉपर टी बेसिकली, तो इन सब चीज़ों को रिमूव कराने के बाद आपको करीब 6 टू 1 ईयर तक का वेट करना होता है, क्योंकि जब इस तरीके की किसी भी प्रोसीजर से महिला गुजरती है तो उसके हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाते हैं। जब आप कॉपर टी वगैरह या फिर पिल्स लेना बंद करते हैं तो आपके हार्मोन्स को रेगुलर होने में या फिर सुचारू रूप से वर्क करने में इम्पोर्टेंसी थोड़ा सा टाइम लग जाता है, करीब छः महीने से साल भर लग सकता है। तो बहुत सारी ऐसी महिलाएं होती हैं जो तुरंत गर्भधारण नहीं करना चाहती हैं, इन तरीकों को फॉलो करती हैं Pregnancy अवॉइड करने के लिए, तो उनको have a patience, थोड़ा पेशेंस रखना है और सिक्स मंथ से वन ईयर तक का वेट करना है आपको कंसीव करने के लिए, और ovulation के दिनों को भी ट्रैक करना है। इसी के अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाएं ovulation को ट्रैक नहीं कर पाती हैं, तो इसके लिए मार्केट में ovulation किट होती है, इसका सहारा आपको लेना होगा। Ovulation किट जब आपकी पीरियड आती है उसके दसवें दिनों से आपको इस किट के थ्रू चेक करना होता है, बेसिकली यूरिन सैंपल से। तो ये जो ovulation किट होता है ये एग्जैक्ट आपके फर्टाइल डेज का पता लगा सकता है और आप इससे कंसीव कर सकती हैं। दोस्तों, इसके अलावा ovulation के कुछ साइन और सिम्टम्स होते हैं। जब ओवरी से एग ट्यूब के पास आता है तो यहाँ से कुछ चिपचिपा लिक्विड निकलना स्टार्ट होता है, जिसे बोलते हैं डिस्चार्ज। ये डिस्चार्ज आपको आपके फर्टाइल डेज पे ovulation के आसपास होता है। इस डिस्चार्ज को आप जब भी हाथों पे लेंगे तो ये अंडे के सफ़ेद भाग के जैसा आपको दिखाई देगा और ये सही समय होता है आपके कंसीव करने का। जब आपको इस प्रकार का डिस्चार्ज होता है तो उस समय पेट के पेरू के आसपास आपको थोड़ा बहुत दर्द भी हो सकता है और ये ovulation का साइन होता है। ये दर्द काफ़ी देर के लिए नहीं होता है, कुछ घंटों के लिए या एक दिन से ज़्यादा नहीं होता है। और इसी के अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को जब ovulation स्टार्ट होते हैं तब स्वाभाविक रूप से आपको रिलेशन में आने की इच्छा भी होती है और इसी के अलावा बहुत सारी महिलाओं को फीवर जैसा भी फील होता है, क्योंकि जब आपका एग ओवरी से बाहर निकलता है तब आपके शरीर का तापमान थोड़ा सा बढ़ जाता है, एक या दो डिग्री जो नॉर्मल आपका टेम्परेचर होता है। इसलिए एक ये भी बहुत अच्छा जरिया है कि जिस दिन आपके पीरियड आती है उसी दिन से आप अपने शरीर का तापमान ले थर्मामीटर से, और जिस दिन आपको बारहवें दिनों से ये टेम्परेचर एक या दो डिग्री बढ़ा हुआ दिखाई दे जिस भी दिन, तब आप समझ जाइए कि अब आपके ovulation नज़दीक। दोस्तों, अगर इन बातों का आप विशेष रूप से ध्यान रखती हैं और इन बातों को सीरियसली लेती हैं तो Pregnancy conceive करने में आपको बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर फिर भी आपको लगातार सिक्स मंथ हो गया है इन सारे टिप्स को फॉलो करने के बाद भी, ovulation ट्रैक करने के बाद भी, तो मेरा यही सुझाव होगा कि आप अपने कुछ मेडिकल जांच करवा लें, जिसमें कि सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि महिला के शरीर की जो ट्रांसवर्सल सोनोग्राफी होती है वजाइना की, वो कराना बेहद इम्पॉर्टेंट है। और साथ ही साथ आपके पार्टनर के सीमेन की क्वालिटी, जिसमें स्पर्म कितने हैं संख्याओं में, स्पर्म की कैसी गुणवत्ता है, इन सब चीज़ों की विशेष रूप से जो चेक है वो की जाती है, रिपोर्ट्स आती है और इस बिहाफ पे फिर आगे की ट्रीटमेंट डिसाइड की जाती है कि आपको किस प्रकार की मेडिसिन लेनी है। अगर किसी भी प्रकार की आपकी ओवरी में दिक्कत होती है या हार्मोन्स में प्रॉब्लम होते हैं, जैसे कि बेसिकली बहुत सारी महिलाओं को थायराइड प्रॉब्लम होती है, बहुत सारी महिलाओं को पीसीओडी या पीसीओडी की प्रॉब्लम होती है या यूट्रस के अंदर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत है, ट्यूब्स में ब्लॉकेज हैं, या फिर आपका जो हस्बैंड का सीमन है उसके अंदर स्पर्म्स की मौजूदगी कम है, या फिर उसके मूवमेंट में और एक्टिविटीज़ में कुछ कमी है, तो ये सारी चीज़ें रिपोर्ट के बेस पे आगे की ट्रीटमेंट जो है वो डिसाइड की जाती है। तो ये सारे स्टेप्स जो मैंने आपको बताए हैं वो बेहद कारगर साबित हो सकते हैं। यदि आप जल्द से जल्द माँ बनना चाहती हैं तो इन सब टिप्स को आप फॉलो करिए, आप बहुत जल्दी गर्भधारण कर लेंगी। और यदि इस वीडियो से रिलेटेड आप और भी जानकारी लेना चाहती हैं तो मुझे इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो कर सकती हैं और वहाँ पे आपको मुझसे डायरेक्टली जो भी पूछना है वो पूछ सकती हैं। अगर आप और भी किसी टॉपिक पे वीडियो चाहती हैं तो आप मुझे सुझाव दे सकती हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.